नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल इंटरनेशनल अफेयर पर। तो जी हाँ दोस्तों, आपने अपने स्क्रीन पर एकदम सही पढ़ा है, दुनिया का सबसे आत्मघाती ड्रोन सबके सामने अब शामिल हो गया है, जो कि 100 किलोमीटर तक अपने दुश्मनों पर हमला करके राख बनाने में पूरी तरह सक्षम है। वहीं आपके जहन में यह सवाल उठ रहा होगा कि आखिरकार वह कौन सा देश है जो इस विनाशकारी ड्रोन को बनाया है। तो यदि आपके मन में अमेरिका, इजराइल, फ्रांस, चाइना या फिर रूस लग रहा है तो आप गलत हैं। आपको उस देश के बारे में बताने से पहले आप लोग से निवेदन है कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप अपडेटेड रहें वर्ल्ड और डिफेंस के तमाम खबरों से। तो दोस्तों, जहाँ आज के समय में एक तरफ रूस और दूसरी तरफ पश्चिमी देश यूक्रेन और अमेरिका जंग लड़ रहे हैं, तो अब इसी बीच ईरान ने एक शक्ति प्रदर्शन शुरू किया, जिससे फिर से अमेरिका, सऊदी, यूएई और इजराइल को उकसाने वाला काम किया है। आपको बता दें कि ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड क्रॉप ने एक नए कामिकाज़े ड्रोन को सोमवार को पहली बार दुनिया के सामने रखा है। यह ड्रोन 100 किलोमीटर से ज्यादा दूरी तक हमला करने और रेकी करने में सक्षम है। इस ड्रोन के अंदर विस्फोटक लगे होते हैं जो लक्ष्य को खुद को टकराकर उसे बर्बाद कर देते हैं। आप सबको बता दें कि कई साल के अंतर्राष्ट्रीय पाबंदियों के कारण ईरान विदेशों से हथियार नहीं खरीद पाया, जिसके बाद उसने स्वदेशी तौर पर बड़ी संख्या में हल्के ड्रोन की खरीद को विकसित करने में काम किया है। इनमें से कई टोही और धीमी गति से उड़ने वाले छोटे टोही ड्रोन से लेकर मल्टी रोल टैक्टिकल और लंबी दूरी तक उड़ान भरने में सक्षम जेट इंजनों से लैस हैं। आपको बता दें कि ईरान के इस नए ड्रोन का नाम MERAJ 504 है। इस ड्रोन की पहली तस्वीर ईरान की सरकारी न्यूज एजेंसी तस्नीम ने जारी किया है। इस ड्रोन को रविवार को तेहरान के एक डिफेंस एक्सपो के दौरान प्रदर्शित किया गया था। वही दावा किया जा रहा है कि यह ड्रोन अपने साथ 2.5 केजी तक के विस्फोट ले जाने में सक्षम है। यह ड्रोन एक बार में 100 किलोमीटर से ज्यादा तक दूरी उड़ान भर सकता है। आकार में छोटा और कम लागत वाला यह ड्रोन एक पिस्टन इंजन से संचालित होता है, जो इसे दुश्मन के एयर डिफेंस को चकमा देने में डिजाइन किया गया है। MERAJ 504 को ईरानी सेना में वर्तमान में तैनात मेराज 214 का अपग्रेडेड वेरिएंट कहा जा रहा है। ईरान के ड्रोन इंजीनियर छोटे सिंपल डेल्टा विंग इंजीनियरिंग के उपयोग कर वेरिएंट को डेवलप कर रहे हैं। ईरानी सुरक्षा बल 2019 से ही लंबी दूरी तक गश्त लगाने वाले हेजम ड्रोन को ऑपरेट कर रहे हैं। इस ड्रोन का इस्तेमाल टोही और हमला दोनों तरह के मिशन में किया जाता है। खैर, आपका क्या राय है पूरे इस घटना पर? क्या ईरान के इस नए ड्रोन से यूएई और सऊदी पर कुछ मुसीबत बढ़ सकती है कि नहीं, क्योंकि दोनों देश कट्टर दुश्मन माने जाते हैं। आप अपना राय कमेंट में जरूर बताएं और इस तरह खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल इंटरनेशनल अफेयर को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप अपडेटेड रहें वर्ल्ड और डिफेंस के तमाम खबरों से।